आज की इस video में मैं प्रयास करूँगा कुछ डाउट्स क्लियर करने की। आपका जो जूनियर एडेड स्कूलों की जो नियमावली है 1978, उसमें आपका अभी 4 दिसंबर 2019 को एक संशोधन हुआ था। उस संशोधन में क्या-क्या है, उस संशोधन के हिसाब से जो आपकी आगामी भर्ती है एडेड जूनियर हाई स्कूलों में, उसके लिए न्यूनतम एलिजिबिलिटी क्या है, न्यूनतम शैक्षिक अर्हता क्या है, क्या BTC उसके लिए एलिजिबल है या नहीं। और तीसरी सबसे महत्व, दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपके जो एकेडमिक नंबर है, एकेडमिक जो मेरिट है, उसका क्या वेटेज है, आपके एकेडमिक मेरिट उसमें जुड़ेगी या नहीं। ठीक है, तो आप पूरी video लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आप video आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना, because mostly लोग यहाँ ऐसे हैं, ओनली 3% लोग ऐसे हैं जो आते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बाकी लोग बिना सब्सक्राइब किए ही चले जाते हैं। ठीक है, और आप रिव्यू कर, कमेंट बॉक्स में अपना रिव्यू ज़रूर देना, video आपको कैसी लगी, जिससे हम और इस तरह की video आप तक पहुँचा पाएँ। तो सबसे पहले आप ये देखिए, अभी जो आपका विज्ञापन आया हुआ है PNP के लिए, उन्होंने निर्देश दिया है कि आपको किस तरीके से क्या-क्या कराना है। इससे पहले एक विज्ञापन और आया था, उसमें PNP के कुछ क्वेश्चन थे, उन्होंने उसके आंसर दिए थे कि आपको किस तरीके से क्या-क्या करना है, क्या एलिजिबिलिटी होगी, किस तरीके से एग्जाम होगा। तो उसी पीडीएफ का ये एक छोटा सा हिस्सा है। तो इसमें आपका लिखा हुआ है आवेदन हेतु न्यूनतम शैक्षिक अर्हता। तो इसमें शैक्षिक अर्हता वाला जो कॉलम है उसमें आपका लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त basic school junior high school अध्यापकों की भर्ती और सेवा की शर्तें नियमावली 1978 है, जो उसमें सातवां संशोधन जो हुआ है 2019 में, उसके स्तंभ 2 के प्रस्तर 4 के अनुसार। मतलब इन्होंने एलिजिबिलिटी के बारे में यहाँ कुछ नहीं लिखा, बल्कि इन्होंने रेफर कर दिया कि भैया जो 2019 में 4 दिसंबर 2019 में जो सातवां संशोधन हुआ है उसके हिसाब से जो भी योग्यता है वो लोग पात्र होंगे इस भर्ती में। तो अब हम देखेंगे कि कौन-कौन सी योग्यताएँ हैं जो आपका सातवां संशोधन हुआ है 4 दिसंबर 2019 को। तो ये उस संशोधन का कुछ हिस्सा है, कुछ पार्ट है। इसमें आपका देखिए विद्यमान नियम, ये पहले नियम है, मतलब संशोधन से पहले जो नियम था, और ये आपका एतद् द्वारा प्रतिस्थापित नियम कि अब जो भी संशोधन किया गया है ये वो नया नियम है। ठीक है, तो यहाँ हम डिटेल में नहीं जा रहे, हम अपने नए नियम पे आ जाते हैं जो आपका संशोधन के बाद हुआ है। न्यूनतम अर्हता किसी मान्यता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल के सहायक अध्यापक पद हेतु होंगी जो कि निम्नलिखित। अब यहाँ से आपका स्टार्ट है, प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा जिस भी नाम से पुकारा जाए, मतलब प्रारंभिक शिक्षा में, ठीक है, द्विवर्षीय डिप्लोमा जो कि आजकल डी एल एड के नाम से जाना जा रहा है। ठीक है, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन। तो एक तो ये आपका हो गया डी एल एड वाले एलिजिबल हैं। दूसरा, कम से कम 50% अंकों के साथ स्नातक तथा शिक्षा शास्त्र, ये आपका हो गया दूसरा बी एड, ठीक है। तो एक हो गया डी एल एड, दूसरा हो गया बी एड, तीसरा है बेसिक टीचिंग सर्टिफिकेट BTC, जो कि आपका डी एल एड का पुराना नाम है, ठीक है। पहले BTC, पहले डी एल एड BTC नाम से होता था। फिर इसमें आपका है प्रारंभिक शिक्षा में 4 वर्षीय उपाधि बी एल एड। किसी किसी स्टेट में आपका जो है एक 4 इयर्स का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम होता है, उसमें आपका 3 ईयर का डिग्री और प्लस 1 ईयर का एजुकेशन से रिलेटेड रहता है। तो ये वही सिलेबस, वही आपका कोर्स अब अपनी यूपी में भी शुरू हो गया है, कई यूनिवर्सिटियाँ करा रही हैं ये कोर्स, ठीक है। तो वो लोग भी बी एल एड वाले भी इसके लिए एलिजिबल हैं। नाउ अभी इसका कुछ हिस्सा और है इसमें, फिर आगे है 4 वर्षीय BA, BSc या B Ed, B S C D, ये भी आपका इंटीग्रेटेड कोर्स है, मतलब B A plus B S C same आपके बी एल एड की तरह ही है थोड़ा। फिर आपका कम से कम 50% अंकों के साथ BA, BSc तथा 1 वर्षीय बी एड विशेष शिक्षा, एक आपका स्पेशल बी एड भी होता है, ठीक है। तो वो स्पेशल बी एड वाले भी जो है इसमें एलिजिबल हैं, और इसके अलावा जो 1 वर्ष का बी एड होता था वो भी इसमें एलिजिबल हैं पहले वाले, ठीक है, क्योंकि वो तो उसमें बी एड का आ ही गया था तो वहाँ पे साल की बात थी नहीं। यहाँ पे जो स्पेशल शिक्षा है, एक स्पेशल बी एड होता था, ये उसकी बात हो रही है, ठीक है। वो आपका फिजिकली हैंडीकैप या फिजी डम टाइप के जो बच्चे होते हैं, स्पेशल चाइल्ड होते हैं, उनके पढ़ाने के लिए आपका वो कोर्स होता है, ठीक है। तो आपका वो जो किए हुए हैं वो भी एलिजिबल हैं, और जो आपका नॉर्मली बी एड चल रहा है 2 साल वाला और जो पहले था वो भी एलिजिबल हैं। लास्ट है आपका 4 राज्य सर, एक उसके बाद और शायद राज्य सरकार द्वारा अथवा भारत सरकार द्वारा संचालित सहायक अध्यापक पात्रता परीक्षा, ये आपका सबसे इम्पोर्टेंट हो गया, उच्च प्राथमिक स्तर, ठीक है। तो संचालित अध्यापक पात्रता परीक्षा उच्च प्राथमिक स्तर उत्तीर्ण होना चाहिए, मतलब TET teachers eligibility test उच्च प्राथमिक स्तर जूनियर वाला, ठीक है। तो उसमें जो बेसिक मेनली 3 चीज़ें हो गई। पहला आपका हो गया BTC वाले एलिजिबल हैं, बी एड वाले भी एलिजिबल हैं, D L Ed, B, B L Ed वाले भी एलिजिबल हैं, प्लस आपको टेट चाहिए जूनियर वाला, चाहे आप UPTET पास हो या CTET पास हो, ठीक है। तो ये तो पूरी कहानी थी योग्यता के बारे में। आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। मैंने अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बताया, सब कुछ आपको मैंने विद प्रूफ जो है प्रेजेंट किया है। एक बात और है कि इसमें आपका स्नातक के संबंध में ये कहीं भी कुछ नहीं लिखा हुआ है कि स्नातक कौन से सब्जेक्ट से आपका होना चाहिए। तो जो भी स्नातक हैं, जो भी ग्रेजुएट हैं, चाहे वो आपके BCom वाले हों या अन कोई भी प्रोफेशनल डिग्री वाले भी हैं, वो सारे इसमें एलिजिबल होंगे। अब Subject Combination क्या रहेगा ये तो 18 के नोटिफिकेशन के बाद ही क्लियर हो पाएगा। यहाँ तक है BCom वाले एसएसटी के एलिजिबल होंगे, जैसा कि जूनियर में बोला अटैम्प्ट करते हैं एसएसटी वाला पार्ट।
अब सबसे इम्पोर्टेंट इस video का हिस्सा है ये कि अभ्यर्थियों के लिए चयन, अभ्यर्थियों के चयन के लिए गुणवत्ता अंक क्या होंगे। इसमें जो आपका सिलेक्शन होता है वो गुणवत्ता अंक के अनुसार होता है, होना है क्वालिटी मार्क्स के अकॉर्डिंग होना। इसमें आपको जो नोटिफिकेशन आया था PNP के लिए, जो अभी मैंने आपको सबसे पहले इसका एक पार्ट दिखाया था, उसमें आपका क्लियर है कि उसमें साठ पैंसठ परसेंट जो है आपकी कट ऑफ पासिंग मार्क्स रहने, कट ऑफ नहीं पासिंग मार्क्स, ठीक है। पासिंग मार्क्स और कट ऑफ में बहुत अंतर होता है, ठीक है। तो ये आपको पासिंग मार्क्स रखने हैं साठ और पैंसठ परसेंट, उसमें मतलब साठ है आपके रिजर्व कैटेगरी के लिए, अनरिजर्व के लिए सिक्सटी फाइव परसेंट, ठीक है। तो वही आपके हो गए ninety and ninety seven marks आपको मिनिमम लेके आना है, उसके बाद ही आप जो है मेरिट में फाइट कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं। अब ये आपका है पूरा, इन्होंने गुणवत्ता अंक किस हिसाब से निकलेंगे, तो हाई स्कूल परीक्षा में प्रतिशत इंटू टेन, ठीक है, ten into hundred, ten upon hundred, फिर इंटरमीडिएट का टेन, स्नातक का टेन, प्रशिक्षण अर्हता का दस और भर्ती परीक्षा का साठ। तो आपका दस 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 चालीस तो आपका ये हो गया एकेडमिक का, प्लस साठ आपका हो गया ये भर्ती परीक्षा जो कि आपकी होगी एक सौ पचास नंबर की। टोटल आपके जो गुणवत्ता अंक हो जाएंगे वो हो जाएंगे सौ, ठीक है। और इसमें आपका जो भर्ती परीक्षा होगी उसका ढाई अंक बराबर होगा एक गुणवत्ता गुणांक के, ठीक है, एक गुणवत्ता अंक के बराबर होगा ढाई नंबर। तो अगर आपके एकेडमिक कम है तो आपको एक एकेडमिक का नंबर पूरा करने के लिए आपको उसमें ढाई नंबर एक्स्ट्रा लाने पड़ेंगे, मतलब पाँच नंबर दो को कवर करेंगे, ठीक है। तो ये तो पूरी कहानी थी जो आपका सातवां संशोधन हुआ है उसके हिसाब से। इस नोटिफिकेशन की अगर किसी को डिटेल्ड पूरी नोटिफिकेशन की ज़रूरत है, उसमें आपका हर एक पॉइंट जो है क्लियर मेंशन है, बाकी बहुत कुछ है उस संशोधन में जो कुछ भी हुआ है, तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे आपकी एक लिंक गिवन है गूगल ड्राइव की, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। या आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में कंप्लीट गिवन है, वहाँ से आपकी इसकी और डिटेल्ड नॉलेज मिलेगी। तो अगर आपको video अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर कर देना।